एक student multiplied a number by 4 by 5 instead of 5 by 4 multiply करना था उनको 5 by 4 से और कर दिया 4 by 5 से what is the percentage error in the calculation एक छात्र ने 5 बटा 4 के बजाए 4 बटा 5 से एक संख्या को गोणा किया उस गड़ना में हुई 30 का प्रतिशत क्या है देखिए इतना असान सवाल है कि आपको confused नहीं होने चाहिए मैंने 20 किया है एक बार 5 से डिवाइड करना है एक बार 4 से डिवाइड करना है तो 20 एक natural choice है इंटीजर मिलेंगे उसने multiply करना था 5 by 4 से अगर वो 5 by 4 से multiply करता तो आपको कितना आना चाहिए था actual answer 25 आना चाहिए था पर उसने किया क्या 4 by 5 से multiply कर दिया अगर उसने 4 by 5 से multiply कर दिया तो उसका answer कितना आ गया 16 आ गया ठीक है तो 25 से 16 में जो percentage error है वो कितनी है इसको 100 बना लू यह आपका हो जाएगा 64 percentage error कितनी है 36% percentage is defined on a base of 100 तो मैंने 25 को 100 बनाया है चार से गुणा किया यहां भी चार से कुणा किया सौस से चौसट होने में 36% का दुरूटी हुआ है माक करना थ्रेडी सेट्स पर्शन बिना किसी समझ चाहिए अगला तो अ कि अ